Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं kaju ki sabzi की recipe शेयर करने वाली हूँ और इस सब्ज़ी को हम कोई भी ओकेज़न में बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही tasty लगती है ये सब्ज़ी। तो उम्मीद है आपको ये सब्ज़ी पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ साथ के साथ लाइक ज़रूर कर दीजिए। kaju ki sabzi के लिए हम ले लिए हैं एक कप kaju, तो यहाँ पे हम साबुत kaju का यूज़ किए हैं और दो चम्मच इसमें हम घर का मलाई का यूज़ किए हैं और फ्रेश हरे धनिया की पत्ती ले लिए हैं और चार चम्मच इसमें हम घी का यूज़ किए हैं और चार चम्मच इसमें हम रिफाइंड तेल ले लिए हैं और आधा कटोरी इसमें हम दूध लिए हैं। एक बड़ा प्याज है, इसको हम इस तरह से पतले पतले काट लिए हैं। एक बड़ा टमाटर ले लिए हैं, इसको भी हम काट लिए हैं। हरी मिर्च तीखी वाली दो लिए हैं हम और आठ से दस कलियां लहसुन के लिए लिए हैं, इसके छिलके निकाल लिए हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसके भी छिलके निकाल लिए हैं। हम इसका पेस्ट बनाएंगे भून करके और इसमें हम जीरा पाउडर ले लिए हैं आधा चम्मच, एक चम्मच इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किए हैं, आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर लिए हैं, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर है, नमक स्वाद के अनुसार लेंगे, आधा चम्मच कसूरी मेथी है। फ़ोरन के लिए ले लिए हैं हम दो लौंग, दो छोटी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता और शाही जीरा हम लिए हैं साबुत आधा चम्मच, आधा छोटा चम्मच इसमें हम ले लिए हैं गरम मसाला। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, पैन को गरम करेंगे, एक चम्मच इसमें हम घी डाल देंगे और इसमें जो भी प्याज, टमाटर और लहसुन और मिर्च है उसको हम भुनेंगे। तो पहले हम इसमें प्याज डाल देंगे और एक मिनट के लिए प्याज को भुनेंगे, थोड़ा सा नरम हो जाए। देखिए प्याज नरम हो गया, कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को डाल देंगे हम काट करके और इसको थोड़ा सा चला लेंगे। उसके बाद हम साथ के साथ टमाटर भी डाल देंगे ताकि ये भी भून जाए। तो टमाटर और प्याज का कलर चेंज हो गया है, थोड़ा नरम हो गया है, ये देखिए। अब हम इसको ऑफ कर देते हैं और ठंडा होने देते हैं, फिर पेस्ट बनाएंगे। अब गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई चढ़ा देंगे, कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच घी और हम डाल देंगे इसमें kaju. तो हम kaju को फ्राई करके हम सब्जी में यूज़ करेंगे। तो लाइट ब्राउन होने तक हम kaju को फ्राई करेंगे, मीडियम रखेंगे फ्लेम, नहीं तो ये जल जाएगा। तो इस तरह से देखिए kaju का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब मिक्सी जार में हम प्याज, टमाटर और हरी मिर्च, लहसुन, अदरक जो भुने थे उसको डाल देंगे। पानी डाल करके इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पेस्ट भी मैंने तैयार कर लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे चार चम्मच रिफाइंड ऑयल और इसमें हम मिक्स कर देंगे दो चम्मच घी।
और घी को मेल्ट होने देंगे। चाहे तो हम बटर में भी बना सकते हैं, चाहे तो हम इसको पूरा सब्जी घी में भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। और यहाँ पे घी मेल्ट हो गया है, तेल भी गर्म हो गया। अब इसमें दालचीनी, लौंग, हरी इलायची, साबुत जीर, साबुत शाही जीरा, तेज़पत्ता डाल देंगे और इसको तड़कने देंगे। जब फ़ौरन तड़क जाए तब इसमें हम जो पेस्ट तैयार किए थे, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का, उसको डाल देंगे और बहुत ही कम पानी डाल देंगे। जो जार में जो भी मसाले थे उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल दिए हैं। देखिए एकदम बहुत कम पानी डाल दिए हैं और इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पर हम डाल दिए हैं जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। चाहे तो इसमें हम तीखी लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं, तो मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। कश्मीरी मिर्च से इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा सब्जी में, इसलिए हम यूज़ किए हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मसालों को और इसको ढककर लो फ्लेम पर चार मिनट के लिए हम पकाएंगे। चार मिनट के बाद देखिए ऊपर से कितना अच्छा कलर आ गया है, लेकिन अभी भी मसालों में पानी है, तो पूरा अच्छे तरह से हम पानी को पहले भून के सुखा लेंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे। देखिए एकदम भूनते भूनते इसका कलर चेंज हो गया है इस, इस मसाले का। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें मलाई। तो यहाँ पे हम घर का मलाई डाले हैं दो चम्मच, चाहे तो बाज़ार वाले भी फ्रेश क्रीम का हम यूज़ कर सकते हैं। और अच्छा तरह से मलाई को भी मसालों में मिक्स कर लेंगे और इसको भी पूरा अच्छी तरह से हम सुखा लेंगे। पूरा अच्छा से सूख गया है, देखिए मसालों में बिल्कुल पानी नहीं है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी दूध। दूध और क्रीम, क्रीम डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, एकदम क्रीमी लगता है। अब इसको मिक्स करके अच्छा से हम इसको ढक देंगे और चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे मसालों को। तो चार मिनट के बाद देखिए मसाले भून भी गया और पक भी गया है। अब हम इसमें डाल देंगे kaju और क्रश करके डाल देंगे इसमें हम कसूरी मेथी, नमक डाल देंगे। हमें जितना ग्रेवी चाहिए हम उसमें डाल सकते हैं दूध, या इसमें हम पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसमें थिक ग्रेवी रखेंगे, इसलिए ज़्यादा हम दूध नहीं डाले हैं या पानी नहीं डाले हैं। और इस तरह से हम मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें हम गरम मसाले डाल दिए हैं और इसको मिक्स कर देंगे और चार मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे लो फ्लेम पर। तो इसको हम अभी ढक देंगे और चार मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पर। चार मिनट के बाद देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्जी का, बहुत ही अच्छा आया है कलर। अब इसमें फ्रेश हरे धनिया की पत्ती डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। और ये सब्जी बहुत ही टेस्टी और देखिए कितना यमी बना है, बहुत ही क्रीमी लगता है ये सब्जी।
अब हम गैस ऑफ़ करेंगे और सर्व करेंगे। तो kaju ki sabzi बहुत ही टेस्टी बनी है और इसे हम कोई भी ओकेज़न में बना सकते हैं और इसको हम रोटी, नान, पराठा किसी के साथ भी सर्व करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आप भी kaju ki sabzi ज़रूर ट्राई कीजिए, कैसी बनी है अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। अगर kaju ki sabzi की recipe आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे ऐसे आने वाले recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.